जब कुछ जानकार लोगों की मंडली हो तो उसमें अज्ञानी से शुरू करना बहुत अच्छा है एस्टूप पर हूँ ना ट्विटर पर हूँ ना मुझे यह सब चोचले आते हैं एक तो बात मुझे यह लगती है कि मैं चाहूं ना चाहूं मैं उसको बर्तूं ना बर्तूं यह सोशल मीडिया एक भ्यानक उपस्थिती है एक तो यह हुआ है कि बहुत सारे लोग जो बहुत हम जैसे लोग जो बहुत लंबी बखबख करते थे वो शायद अब थोड़े संक्षेप परागें थोड़ा कम बोलते हैं और सकी चुटीले पन से बोलते हैं अब हर चीज़ पर इन हर कोई लिखने को आजाब है तो यह भी लोग तंत्र का विस्तार है कि पहले तो हम लोग अपने को लेखत मानते थे लेखत वो लोग होते थे जो जितको थोड़ा बहुत होना रहता हो कुछ भाशा को व्यापका व्यभार करना आता हो जो कुछ साहीं तो गरे पढ़े लिखे हो अब ये बंदिश मुझे बहुत का यां पढ़ती रहती है तहसे की पढ़ती रहती है तो मतलब तरह की चीजों के लिए लेकिन कभी तो मेरे इत्र बताते हैं कि आप विव्यापने कुछ ऐसा कहा तो उसको लेकर फेस्बुक पर बहुत आप पर हमले हो रहे हैं और आपकी चीज़ेदर हो रह से कोई बहुत फर्क नहीं पढ़ता लेकिन पटा चलता है कि भी तो यानि यह है कि आपको हर चीज पर राय देने का हक पैदा होगा है कि हर नागरिक को एक हक है कि वो अपनी राय व्यक्त करें अलेजांद्रा बारीकु और बारीक किताब है कि जो अपने आप में होती थी नहीं जमाने की किताब है उसका इससे कोई तालुग नहीं मुझा रहा है जो अन्यत्र हो रहा है उसकी निरंतरता में लिखी जा रही है और वो पहले की पुस्तकों की निरंतरता में लिखी जा रही है तो ये एक बहुत दिल्चस्प विकास है जहां शब्द को पहले के शब्द याद नहीं आएंगे बलके उसको वही आदाएगा जो उसके साथ साथ है but I still hope that there will be a segment who is still left in spite of the social media's tremendous and powerful attack for this kind of a voice to survive to at least being heard even if by people. We live in the era of the instant and social media captures that perfectly and it was so interesting that you mentioned Alessandro Barrico because he's from one of my favorite novels a novel called Silk but it's actually a novel that's perfect for the Twitter era, it's 140 pages it's really a novella and it's delightful and many of you will enjoy it if you haven't read it already but they were not given a fair enough hearing in the mainstream media but as a result they became dominant on social media I can tell you that some of the wildest pronouncements of some of the more esoteric proponents of the Hindutva right will get 150 retweets before one sort of liberal voice has managed to come back with a counter thrust so social media is that space and if you happen to belong to the liberal minority then of course you're hit upon quite substantively, quite substantially and quite frequently so social media is not going to belong to all of our followers and most of the calls actually kind of catch the breaking news on Twitter now also that's one thing because all of the major things started in the beginning because social media started in the beginning of the world when Ayodhya was talking about Manila he said something about something and then he said something about it and then he said something about it and he said something about it he said something about it but we are not a democracy where we are not a democracy where we are not a democracy and there is people who are notiende where we are not passer and where we are not talking about it and all the parts of their social media are big role that you can learn about it and then you can overcome it how manyroyances have been given to the industries करें तब बुरा है तो कहो बुरा है कि बना ये लिए पर मुझे लगता है कि हार हिंदी बोलने वाला या वाली अजर्ट जो मेरी माता हैं और यांतियां और बड़ी बैने शामिल है वो सब इंडिन रेंटेगर बैठ तो उसकी उसे धार अवाइक हिंदी में कंज्यूम कर रह हैं तो क्या ये विशा है ये नहीं है और वो एक्तम अच्छूत की तरह कहीं वो बाहर खड़ी हुई है तो कोई बात करने उसे दियार नहीं कोई भी लिख सकता है मेरे कुछ दोस्त सोशल मीडिया को आवारा मीडिया भी कहते हैं क्योंकि वहां पे सेंसिशिप नहीं है वह हैं हम लोग जहां स्पीड आई है और जिसमें दर में वो चलेगा सोशल मीडिया एक टूल है जिससे आप किताब को कहीं भी हैं इंसान के मोबाई फो तक पहुचा सकते हैं मेरी ये माली हालत थी ही नहीं कलपना में भी कि मैं आड करूं उसको लेके प्रोमोशन्स में पैसे ये मैं शुक्र गुजार हूं सोशल मीडिया का कि मैंने उसका इस्तेमाल की और दूनों भाशों में किताब बैस से नहीं यहीं नहीं उसमें मैं फिल्म मैं आ रहोग तो सोशल मीडिया से मुझे प्रोडूसर मीडिया अगर आपको किताबों से प्यार है तो भी इन से विश जो झाल जो झाल